अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद नाज़रीन। कभी जल्दी कुछ बनाना हो और कुछ बहुत अच्छा खाने का मूड हो रहा हो तो फिर ये veg rice बनाएं। आसानी के साथ घर में मौजूद चीज़ों से झटपट बनता है ये। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक कुकर गर्म करते हैं, उसमें हाफ़ Cup oil और टू टेबल स्पून ghee डालेंगे। आप चाहें तो सिर्फ ऑयल का यूज़ करें या ghee oil mix करके ले लें। इसको गर्म होने देते हैं। अब इसमें तीन तेज़ पत्ते, पंद्रह बीस गोल मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी, एक बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची डालेंगे। इनको हल्का सा सौते होने देते हैं। अब इसमें कटी हुई प्याज डालेंगे हम। जिस तरह अंडे के लिए प्याज काटते हैं वैसी काटी है मैंने। दो अदद प्याज लेके काट लें medium size की। इसकी रंगत हल्की सी तब्दील होने देते हैं। बहुत ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालते हैं। टू टीस्पून धनिया powder, हाफ़ टी स्पून हल्दी powder, वन टीस्पून ज़ीरा powder. इन सबको मिला के चला लेते हैं और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च powder. दो टमाटर हैं जिनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, रफली चॉप्ड कर लें। अब इसमें नमक डालेंगे हम। नमक जायके के हिसाब से डालें। मैंने टू टीस्पून नमक यूज़ किया है। इसको हल्का सा भून लेते हैं। पानी नहीं डालेंगे, टमाटरों के पानी में ही ये भून जाएगा मसाला। बहुत थोड़ी देर तक भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो से तीन मिनट तक इसे भूनेंगे हम। अब इसमें एक cup soya chunks डालेंगे जिनको मैंने बीस मिनट पहले धो के भिगा दिया था। दो तीन मिनट तक तेज़ आंच पर इन्हें भी भून लेते हैं। जितनी सब्जियां हम फ्राई कर रहे हैं इसमें सब्जियां भूनते वक्त हम आंच को तेज़ ही रखेंगे। अब इसमें वन टीस्पून हरी मिर्च का पेस्ट डाल लेते हैं। दो medium size की कटी हुई गाजरें हैं, इनको भी डाल के हल्का सा भून लेंगे तकरीबन एक मिनट तक। इस veg rice में आप अपनी पसंद की और सब्जियां जोड़ सकते हैं या कुछ चाहें तो कम कर सकते हैं या घर में जो मौजूद है उनके साथ भी बना सकते हैं, जैसे बीन्स या हरे मटर यूज़ कर सकते हैं आप। अगर आपको राइस में आलू पसंद है तो आलू भी मिला सकते हैं।
अब इसमें हम कटे हुए शिमला मिर्च डालेंगे। दो अदद शिमला मिर्च है जिनको चौकोर टुकड़े में काट लिया है। अब इसको एक से डेढ़ मिनट तक मज़ीद भूनेंगे। आंच तेज़ रखें और चलाते हुए सब्जियों को अच्छी तरह से भून लें। देखिए अब हमारी सब्जियां भुन गई हैं। अब इसमें थोड़ा garam masala powder डाल लेते हैं। One and half teaspoon masala powder है। एक बार अच्छे से चला लेते हैं और अब चावल मिलाएंगे। दो कप भीगे हुए बासमती चावल हैं। इनको अच्छे से धो के आधा घंटा पहले मैंने भिगा दिया था। दो से तीन मिनट तक इन चावलों को हल्के हाथों से चलाते हुए भून लेते हैं। देखिए ये भुन चुके हैं। अब हम इसमें पानी मिला देंगे। तीन कप पानी डाल रहे हैं हम इसमें। चूँकि कुकर में पका रहे हैं इसलिए पानी का ध्यान रखना होगा। कुकर में पानी की कम ज़रूरत होती है। और चावलों को मैंने आधा घंटा पहले भिगा दिया था तो तीन कप पानी डाला है मैंने। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालते हैं हाफ टी स्पून। चार हरी मिर्चें हैं जिनको कट लगा लिया है, ये भी मिला देते हैं। और एक मुट्ठी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती है। इन सब को हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। चावल में उबाल आ रहा है, चावल हल्के से पकने लगा है। ढक्कन बंद करते हैं। तेज़ आंच पर सीटी दिलाएंगे हम। दो सीटी देने के बाद हम आंच को बंद कर देंगे। पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे और फिर सीटी हटा के हवा निकाल देंगे। अब इसे खोल के देख लेते हैं। ये देखें हमारा बेहतरीन चावल तैयार है। ये झटपट बनने वाला इजी सा veg rice तैयार है। आप इसे बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा और ख़ास तौर से कम वक्त में घर में मौजूद INGREDIENTS के साथ ज़रूर बनाएं। आप इसे बनाएं, खाएं और हमें ज़रूर बताएं कि हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।